आज की यह वीडियो महासंग्राम होने वाली है, जो भी BA 3rd semester के छात्र हैं, जिनका सब्जेक्ट प्राचीन इतिहास है और उनको 2023 और 24 के सेशन या फिर 25 में भी परीक्षा देनी है, तो उनके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस वीडियो में मैंने वो सारे क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं जो आपकी परीक्षा में 100% आने की उम्मीद है। तो यदि आप इस वीडियो को लास्ट तक देख लेते हैं, जो जो मैं क्वेश्चन एंड आंसर बताऊँगा उसको समझ लेंगे, तो मैं गारंटी दे रहा हूँ आपकी परीक्षा में जो प्रश्न आएंगे वो 70 से 80% जो प्रश्न हैं इसी वीडियो से आने वाले हैं। इसीलिए मैंने इस वीडियो को महासंग्राम बनाया है, क्योंकि इसमें सभी वो क्वेश्चन इंक्लूडेड है जो पिछले सालों में रिपीटेड हैं और इस बार भी आने की उम्मीद है। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। एक रिक्वेस्ट है, अगर आप वाकई में परीक्षा में पास होना चाह रहे हैं, वाकई में जानना चाह रहे हैं कि कौन-कौन से प्रश्न परीक्षा में आएंगे, तो वीडियो को अंत तक यार जरूर देखते रहिएगा। और ये जो, अ, पेपर है वो सभी यूनिवर्सिटी के छात्रों के लिए महत्वपूर्ण है, जहां पर प्राचीन इतिहास का पेपर होने वाला। तो आज की इस वीडियो का पहला क्वेश्चन है, ध्यान से सुनेंगे कि परम द्विदेव परमाल, यानी कि जिनको परमाल के नाम से फेमस यानी प्रसिद्धि मिली है, ठीक है, इनका वाकई में पूरा नाम, मतलब कि इनका जो नाम है वो है, अ, परमर दी देव, ठीक है। तो परमर, ठीक है, सॉरी एक मिनट, हाँ, आ, परमर, अ, दी देव, जिनको परमाल के नाम से भी जाना जाता है, ये प्रसिद्धि इनको परमाल के नाम से मिली है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, परमाल से जुड़ा क्वेश्चन जरूर आएगा। तो इसका उत्तर आप लोगों में देखिए, हमने इस वीडियो में क्वेश्चन और आंसर भी आप लोगों के समस्त इंक्लूड किए, क्योंकि बहुत सारे छात्र कमेंट करते हैं कि फिर आंसर भी बता दिया करिए, तो आंसर भी हैं। और ये प्रश्न आपके अति लघुत्तर में भी आ सकते हैं, लघुत्तर में भी आ सकते हैं, दीर्घ उत्तर में भी आ सकते हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो इसका उत्तर लिखेंगे, चंदेल वंश का अंतिम महान शासक, ठीक है, परमर्दिदेव परमार हुआ था। यानी कि अंतिम और महान शासक किस वंश का? चंदेल वंश का ये, ठीक है, सम्राट और महान शासक हुआ, जिसने 1665 ईस्वी से 1203 ईस्वी तक, 1665 से 1203 ईस्वी तक इन्होंने अपना शासन किया। जैसे कि आज आप लोग जानते हैं कि पंचवर्षीय योजना है, हर सरकार आती है तो 5 वर्ष रहती है। जैसे कि मान लीजिए कि अभी इससे पहले अखिलेश जी का शासन था, उसके बाद मोदी जी आ गए, फिर इलेक्शन हुआ, फिर मोद-, वो योगी जी जीत गए, और फिर इलेक्शन हुआ, फिर योगी जी जो जीत गए, ठीक है। तो इस सा-, इसी तरह उसमें भी उसमें शासन हुआ करता था, जो कि, अ, 1165 से 1103 तक, ठीक है, इस साल तक इनका शासन था। उसके बाद दूसरा कोई शासन करने लगा, ठीक है। उसके बाद पृथ्वीराज चौहान द्वारा वह 1182 ईस्वी में पराजित हुआ, यानी कि परमाल को पृथ्वीराज जो चौहान थे इन्होंने पराजित कर दिया। युद्ध हुआ करते थे पहले, ठीक है, तो एक चुनौतियां दी जाती थी कि आप अगर इस राजा पे लड़ाई करेंगे तो इसका जो राज्य है वो अपने अपने राज्य में मिला लेंगे, ठीक है, और आपका हक पूरा हो जाएगा। तो उसी तरह ये क्वेश्चन का उत्तर हम आपको बता रहे हैं कि पृथ्वीराज चौहान ने महान जो शासक था परमार, ठीक है, परमाल, इसको हरा दिया था, ठीक है, किस सन में? 1882 में, ठीक है। ध्यान से सुनेंगे तो एक ही प्रश्न में कई सारे प्रश्नों का उत्तर मिलेगा, ओके। उसको पराजित कर दिया, मतलब युद्ध में हरा दिया, ठीक है। उसके बाद किंतु प्रतीत होता है, मतलब कुछ आइडिया, कुछ मतलब विचार आते हैं, कुछ जानकारी मिलती है कि पृथ्वीराज के वापस लौटते ही, यानी कि युद्ध के बाद लौटते ही, ठीक है, परमर्दी देव ने पुनः महोबा को, ठीक है, महोबा को अपने अधिकार में कर लिया, ठीक है। यानी कि जब वो वापस लौटे पृथ्वीराज तो पता चला कि भाई महोबा पे फिर से परमाल जो था उसने फिर से अपना अधिकार कर लिया, ठीक है। 1203 में कुतुबुद्दीन ऐबक ने परमर्दी देव को पराजित किया। फिर दूसरे जो ठीक है शासक आए, महान शासक, ठीक है, जो कुतुबुद्दीन, ठीक है, ठीक है, कुतुबुद्दीन ऐबक जी थे, और इन्होंने फिर से परमाल यानी कि परमर्दी देव को पराजित किया, ठीक है। चंदेलों ने ऐबक की अधीनता स्वीकार कर ली। जो चंदेल लोग थे वो जितने भी ऐबक कटघरी के लोग थे उनका जो अधीन थे, मतलब उनके अधीन हो गए, उनके वश में हो गए एक तरीके से, ठीक है, स्वीकार कर ली। और 1203 में परमरी, ठीक है, पर मर्दी देव की कालिंजर के दुर्ग में मृत्यु हो गई, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, बहुत ही यहाँ पर एक और क्वेश्चन शामिल होता, मतलब कि बनता है कि परमाल, परमाल यानी कि परमर्दी देव की जो देहांत है या फिर मृत्यु है वो किस सन में हुई थी। तो याद रखेंगे इनकी जो मृत्यु है परमाल की वो 1203 ईस्वी में, ठीक है, कालिंजर के दुर्ग में हो गई थी। इस बात को ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। एक एक क्वेश्चन से और एक एक क्वेश्चन के उत्तर से कई सारे क्वेश्चनों का उत्तर मिलता है, लेकिन उस पर ध्यान देने वाली बात है, ठीक है। आई होप समझ में आ गया होगा परमाल के बारे में, ठीक है। अब आ जाएंगे हम चालुक्य के बारे में, ठीक है। चालुक्य यानी कि गुजरात वंश का संस्थापक कौन था, ठीक है। तो ध्यान से सुनेंगे, गुजरात चालुक्य सोलंकी वंश का संस्थापक मूल राजा था, यानी कि जो चालुक्य था, ठीक है, यानी कि इसने, यानी कौन से, गुजरात चालुक्य ने, जो कि सोलंकी, ठीक है, वंश का संस्थापक और मूल राज था, ठीक है, यानी कि इसकी स्थापना है वो चालुक्य गुजरात ने ही की थी, ठीक है, और वो संस्थापक मूल राज था। उसने उन नौ सौ इकतालीस ईस्वी में, नौ सौ इकतालीस ईस्वी से नौ सौ पंचानबे ईस्वी तक शासन किया, यानी कि उसने नौ सौ इकतालीस से उन्नीस, सॉरी, नौ सौ इकतालीस से नौ सौ पंचानबे के बीच का जो वर्ष था उस बीच इसने शासन किया। किसने? चालुक्य गुजरात ने, ठीक है।
उसकी राजधानी अनिहलवाड़ा थी, यानी कि जो चालुक्य था उसकी जो राजधानी थी वो अनहिलवाड़ा थी। उसने सौराष्ट्र तथा कच्छ के शासक को जीतकर अपने साम्राज्य में मिला लिया था। यानी कि जो सौराष्ट्र, ठीक है, एक मान लीजिए कि एक मान लीजिए थोड़ी देर के एक एग्जाम्पल के लिए एरिया था, मोहल्ला था, नगर था, ठीक है, उसको और कच्छ, इन दोनों को जीतकर अपने साम्राज्य में मिला लिया था, यानी कि अब जहाँ पर वो रहता था उस साम्राज्य में मिला लिया था। तथा आबू के परमार, आबू के परमार शासक धरणी वराह को परास्त किया, यानी कि आबू एक स्थान था, ठीक है, वहाँ के परमार शासक, ठीक है, धरणी वराह को परास्त किया, यानी कि हरा दिया। आ, उसके बाद जब हरा दिया तो किंतु उसे परमार शासक, किंतु उसे परमार शासक मुंज तथा चाहमान शासक विग्रहराज द्वितीय ने पराजित कर दिया। संभवतः विग्रहराज द्वितीय के विरुद्ध युद्ध में वह वीरगति को प्राप्त हो गया, यानी कि चालुक्य था उसने, ठीक है, धरणी वराह को परास्त किया, ठीक है, उसके बाद परास्त तो की कर दिया, लेकिन उसके बाद एक परमार शासक मुंज थे, ठीक है, और चाहमान शासक विग्रहराज द्वितीय थे, ठीक है, इन्होंने बाद में धरणी वराह को पराजित कर दिया था, ठीक है। उसके बाद संभवतः ये है कि विग्रहराज द्वितीय के विरुद्ध युद्ध में वह वीरगति, यानी कि जब युद्ध हुआ, अब पराजित तो हो ही गया, लेकिन बाद में फिर एक युद्ध हुआ, उस युद्ध में उसको मार दिया गया, यानी कि वो वीरगति को प्राप्त हो गया, यानी कि उसका देहवासन मृत्यु हो गई, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे इसका परिचय। अगला क्वेश्चन बहुत ही हाई लेवल का, जो कि हमेशा परीक्षा में देखने को मिलता है, जब जब मैंने परीक्षा में देखा ये प्रश्न आया ही आया है, और इस बार भी पूरी उम्मीद है कि आएगा ही आएगा। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि परमार वंश की उत्पत्ति विवादास्पद है, यानी कि परमार वंश की जो उत्पत्ति है, शुरुआत है, इसके बहुत सारे विद्वान हैं, ठीक है, बहुत सारे विद्वान हैं और बहुत सारे इसके अलग-अलग जो एक तरीके से बोल सकते हैं कि लेखक हैं, कवि हैं, इतिहासकार हैं, ठीक है, उनके अलग-अलग मतभेद हैं, ठीक है। तो परमार वंश की उत्पत्ति के बहुत सारे विद्वानों के अलग-अलग मतभेद हैं, इसीलिए कहा जा रहा है कि विवादास्पद है। और इनकी उत्पत्ति भी अग्निकुंड से बताई गई है, कोई कंफर्म नहीं है, लेकिन इसकी उत्पत्ति है परमार वंश की, वो कहा जा रहा है कि स्टार्टिंग उत्पत्ति अग्निकुंड से मानी जाती है, फिर बताई गई है। किंतु परमार अभिलेखों में विदित होता है, अभिलेख का मतलब किसी पत्थर पे या फिर किसी शिला पे वो लिखा होता है, उससे ये जानकारी मिलती है कि परमार शासक दक्षिण के राष्ट्रकूट शासक वंश से उत्पन्न हुए। कहाँ से? परमार शासक दक्षिण के राष्ट्रकूट शासक से उत्पन्न हुए थे। इस वंश का संस्थापक उपेंद्र अथवा कृष्णराज ने दसवीं शताब्दी के प्रारंभ में की थी। ध्यान से सुनेंगे, इस वंश की जो शुरुआत है, ठीक है, या फिर इसका जो नींव है वो डाली थी किसने? उपेंद्र, ठीक है, अथवा कृष्णराज ने, ठीक है। कब डाली थी? दसवीं शताब्दी में। यह राष्ट्रकूटों का सामंत था। उसे राष्ट्रकूट शासक गोविंद तृतीय ने मालवा का शासक नियुक्त किया, ठीक है। किसको नियुक्त किया? गोविंद तृतीय ने मालवा का शासक नियुक्त किया था। तृतीय ने मालवा का शासक किसे नियुक्त किया? उपेंद्र अथवा कृष्णराज को, ठीक है, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन इतना महत्वपूर्ण नहीं है, मेरी जानकारी के अनुसार ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है, हमको तो नहीं जानकारी कि क्वेश्चन पूछा गया परीक्षा में, लेकिन फिर भी प्रश्न है और उसका उत्तर भी आप लोगों के समस्त प्रस्तुत है, आप पढ़ लीजिएगा, आपके सामने है। अगला जो प्रश्न आप सभी के समस्त आने जा रहा है वो है परमार भोज के बारे में। ये बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है, ये हमेशा परीक्षा में देखने को मिला है, तो इसके बारे में हम चर्चा जरूर करेंगे, ठीक है। इसका उत्तर लिखेंगे कि सिंधु राजा की मृत्यु के बाद एक, ठीक है, सिंधुराज एक, ठीक है, व्यक्ति थे और एक शासक थे सिंधुराज। जब इनकी मृत्यु हो गई और मृत्यु इनकी 1010 ईस्वी में हुई, ठीक है, जो भोज परमार वंश का शासक था। सिंधुराज एक शासक थे और परमार वंश के भोज परमार जो था इस वंश के स्टार्टिंग की थी, शुरुआत की थी, एक तरीके से कह सकते हैं राजा था, शासक था, ठीक है, शासक हुआ और उसकी गणना परमार वंश के सर्वश्रेष्ठ जो शासक थे, जो राजा थे, उसमें की जाती थी। उसने सर्वप्रथम सबसे पहले जो चालुक्यों से संघर्ष किया, यानी कि उनसे पर मतलब कि उनसे लड़ाई की, उनसे डटा रहा, ठीक है, उनसे लड़ाई करता रहा कि नहीं ये हमारा वंश है, इसकी स्थापना हमने की है, इसका शासक हम ही है। वही बताया जा रहा है कि उसने सर्वप्रथम चालुक्यों से संघर्ष किया। इसके बाद कलचुरी गंगे देव को पराजित किया, यानी कि जो कलचेर गंगे देव अपने एक शासक भी थे, राजा थे, और इनको पराजित कर दिया। किसने पराजित कर दिया बताइए आप सभी? सिंधुराज ने, ठीक है, सिंधुराज ने इनको पराजित किया और प्रतिहारों को पराजित कर, यानी प्रतिहार के जो लोग थे, थे उनको भी पराजित किया। उसने पश्चिमी बिहार पर अधिकार कर लिया, यानी कि जो पश्चिम भारत है उस पर इन्होंने अपना कब्जा कर लिया, ठीक है, सिंधुराज ने, ठीक है।
Sorry by mistake by mistake हम जल्दी जल्दी में बोलते चले गए। सिंधुराज सिंधुराज की तो मृत्यु हो गई थी by mistake sorry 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 हमको नाम लेना था परमार भोज का, हम बार बार ये रहे थे तो बाय मिस्टेक सिंधुराज की जगह परमार भोज होगा, जहाँ जहाँ हमने सिंधुराज बोला है, ठीक है। तो सिंधुराज की मृत्यु हो ही गई 1010 में, तो इसका काम खत्म हो गया। उसके बाद भोज, तो भोज परमार वंश का शासक हुआ, ठीक है। उसे ने ही ए, कलचुरी और गंगे देव को पराजित भी किया था और प्रतिहारों को भी पराजित किया था और बाद में उसने पश्चिम जो भारत बिहार था उस पर अधिकार कर लिया, ठीक है, और हूणों के विरुद्ध भी उसे सफलता मिली, ठीक है। उनसे भी लड़ाई की हूणों के के साथ और उसे भी, उसमें भी इसको सफलता मिली, किसको, परमार भोज को। और किंतु चंदेल विद्याधर से उसे पराजित होना पड़ा, यानी कि एक शासक और राजा थे जिनका नाम था चंदेल विद्याधर, ठीक है, इनसे परमार भोज हार गया, ठीक है, पराजित हो गया। और अपने राज्य पर चारों ओर संकटों को देखकर वह बीमार पड़ गया, यानी कि जब भाई विद्याधर से हार गया तो विद्याधर अब कब्जा करने लगा इसके शासन, ठीक है, जो इसका एरिया था जहाँ तक इसका अधिकार था, ठीक है, उस पर फिर विद्याधर अपना कब्जा जमाने लगे, ठीक है। तो इस वजह से जब हार गया तो वो उसके राज्यों पर जो जितने भी राज्य थे इसके अंतर्गत आते थे, जितने भी नगर आते थे, तो उस पर भाई हारने लगा, हार गया तो संकट आने लगा, क्योंकि वो धीरे धीरे कब्जा जमाने लगा। और उसे देख कर कि हाँ भैया हमारे घर पे कोई कब्जा कर रहा, हमारे नगर पे कर रहा, तो उसको देख कर वो संकट में आ गया, यानी कि वो बीमार पड़ गया, ठीक है, और बीमार पड़ गया और फिर 1060 में उसका देहावसान हो गया भोज परमार का, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे परमार भोज के बारे में। अगला प्रश्न है कि भैया सिंधु के पतन के क्या कारण, ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन जब जब मैंने देखा है प्रश्न परीक्षा में आया, इस बार भी पूरी उम्मीद है आने की उम्मीद है, ठीक है। तो इसका उत्तर लिखेंगे सिंध की पराजय के अनेक कारण थे, यानी कि जो सिंध का पतन हुआ है, ठीक है, इसका जो मतलब कि वो निशान जो मिट गया है, ठीक है, उसके पतन के, ठीक है, बहुत सारे कारण हैं। तो सिंध के जो मतलब कि इसका जो पतन हुआ है इसके बहुत सारे, यानी कि पूरी तरह से नामो निशान हटा, उसके बहुत सारे कारण हैं जिनमें से चलिए जानते हैं, ठीक है। परंतु प्रांत में नागरिक प्रांत, परंतु प्रांत में आंतरिक एकता का अभाव इसका प्रमुख कारण था। सबसे पहला कारण यही था कि प्रांत में जो एरिया था उसमें आंतरिक एकता का अभाव था, यानी कि एकता नहीं थी, इस कारण से इसका पतन हुआ, पहला कारण ये हो गया। वह अरबों जैसे शक्तिशाली आक्रमणकारियों का मुकाबला, ठीक है, मुकाबला करने के योग्य नहीं था। और दूसरा कारण ये है कि ठीक है, जो अरब देश वाले थे या फिर अरब शासन वाले थे, ठीक है, वो बहुत ही शक्तिशाली थे, ठीक है, तो उनसे वो मुकाबला, उनसे लड़ाई नहीं कर सका, ठीक है, ये दूसरा अगला कारण था, ठीक है। उसकी आबादी कम थी, यानी कि वहाँ की जनसंख्या कम थी, उसके पास सेना कम थी और विभिन्न तत्वों से मिलकर बनी थी।
बहुसंख्यक संख्यक हिंदुओं के अतिरिक्त बौद्ध की भी काफ़ी संख्या थी और कुछ जैन भी थे, जैन धर्म के, बौद्ध धर्म के, हिंदू धर्म के थे, ठीक है, ये बहुत सारे धर्म के अलग-अलग लोग थे। समाज के निम्न वर्गों के साथ दुर्व्यवहार किया जाता था, यानी कि जो गरीब वर्ग के लोग थे, गरीब जात के लोग थे, ठीक है, जिनके पास पैसा नहीं था, जिनके पास रहने के लिए मकान नहीं था, एक तरीके से बोल सकते हैं, गरीब थे, नीच जात के थे, उनसे दुर्व्यवहार किया जा सक, किया जाता था, ठीक है। और इस प्रकार परस्पर एकता का ना होना सिंध के पतन का मुख्य कारण था। तो इसमें से स्पष्ट ये सार ये निकलता है कि कुल मिला के एकता और नहीं थी, इस वजह से सिंध का पतन हुआ, यही मुख्य कारण बनता है। हालांकि कई सारे कारण थे जो कि मैंने आपको बताए हैं, और ये मे-, मेन कारण था भाई, एकता नहीं थी, एकजुट नहीं थे। और महत्वपूर्ण प्रश्न है, सिंध का पतन आएगा परीक्षा में, उम्मीद पूरी है, और पिछले सालों में आया भी है। अगला प्रश्न है कि भैया मोहम्मद गौरी के बारे में बताइए। बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन, जब जब मैंने परीक्षा देखी प्राचीन इतिहास की तब तब ये प्रश्न आया है, और इस बार भी पूरी उम्मीद है कि आएगा। लिखना है उत्तर कि मोहम्मद गौरी एक वीर योद्धा तथा दूरदर्शी राजनीतिज्ञ था। फरिश्ता के अनुसार मोहम्मद गौरी बड़ा ही उदार तथा सदैव अपनी प्रजा के कल्याण का ध्यान रखता था। यानी मोहम्मद गौरी तो बहुत ही बड़ा योद्धा तो था ही, लेकिन वो राजनीति के क्षेत्र में बहुत ही बड़ा राजनीतिज्ञ था, और उसका जहाँ तक राज्य था, जहाँ तक उसकी प्रजा थी, उसके कल्याण के लिए, उसके हित के लिए हमेशा तत्पर खड़ा रहता था। उसके कल्याण में, मतलब उसका हित हो, हर तरीके से उसका भलाई हो, भला हो, उसके लिए वो हमेशा तत्पर रहता था और हमेशा उसका ध्यान रखता था, ठीक है। उसमें उच्च कोटि का पारिवारिक प्रेम था, यानी कि एक तरीके से आम जनता को जो प्रजा थी उसको एक तरीके से परिवार वाला प्रेम देता था कि हाँ एक तरीके से वो घर के ही सदस्य हैं, ओके। वह धार्मिक प्रवृत्ति का व्यक्ति था, यानी कि धर्म को मानता था और ईश्वर से सदैव डरता था, ठीक है, धर्म को मानने वाला था और भगवान से हमेशा डरता था कि भाई कोई गलती ना हो जाए, भगवान उसको माफ़ करना, मतलब एक तरीके भगवान से वो डरता था, ठीक है, ईश्वर से। वह बड़ा ही उत्साही था और साहसी भी था और अध्ययसाई भी था, ठीक है, अध्यवसायी भी था। जिस कार्य को करने का वह निश्चय कर लेता था उसे पूरा करके ही छोड़ता था। यानी कि उसने सोच लिया कि इस राज्य में हम अपना आक्रमण करेंगे और इसको हम पराजित करके अपने देश में मिला लेंगे, ये सॉरी अपने राज्य में मिला लेंगे, ठीक है। तो वो उस काम को करने में लग जाता था और उसमें जब तक उसको सफलता नहीं मिलती तब तक उसको वो करता रहता था। यानी कि वो जिस काम के लिए निश्चय कर लेता था उसे वो पूरा करके ही छोड़ता था। उसे मानव चरित्र की एक अच्छी परख थी, मतलब मनुष्य कैसा होना चाहिए, उसके अंदर क्या अच्छे गुण होने चाहिए, ठीक है, मानव के चरित्र की एक अच्छी परख नॉलेज रखता था वो, ठीक है।
वह विद्या प्रेमी था, यानी कि विद्या से प्रेम करता था, विद्वानों का संरक्षक भी था, ठीक है। तो कुल मिला के वो पूरा एक तरीके से पैकेज था सभी चीज़ों का, ठीक है, जो मन मनुष्य एक मानव चरित्र के अंतर अंतर होना चाहिए, ठीक है, वो पूरी चीज़ का पैकेज था। प्रेमी था विद्या का और विद्वानों का संरक्षक भी था, उनको जानकारी भी देता था और उनको मैनेजमेंट का भी काम करता था। तो इस प्रकार लिखेंगे मोहम्मद गौरी के बारे में परिचय। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आएगा पूरी उम्मीद है। अगला प्रश्न है भैया नागभट्ट प्रथम। ये प्रश्न इतना महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन आप पढ़ लेंगे, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन, मतलब कि इतना महत्वपूर्ण है, कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता है। तो इसका परिचय इतना ही जान लीजिए कि यह अवंती उज्जैन में गुर्जर प्रतिहार वंश का संस्थापक था और इसकी राजधानी, ठीक है, जालौर थी। कहा जाता है कि उसने शक्तिशाली मल, ठीक है, मलेच्छ राज को पराजित किया। ये मलेच्छ अरब आक्रमणकारी थे। इन आक्रमणकारियों को पराजित करने के बाद उसके अपने सत्ता भटोस तक स्थापित की। उसने अपने राजवंश की प्रतिष्ठा में वृद्धि की तथा 730 ईस्वी से 760 ईस्वी तक शासन किया। तो इस प्रकार लिखेंगे नागभट्ट प्रथम के बारे में। अगला क्वेश्चन आप सभी जानते हैं कितना महत्वपूर्ण, अच्छे से आप लोग परिचित भी हैं। पृथ्वीराज तृतीय के बारे में अच्छे से आप जानते भी हैं और बहुत ही हाई लेवल का प्रश्न है। और इसका उत्तर लिखेंगे पृथ्वीराज तृतीय ग्यारह सौ सतहत्तर ईस्वी में और ग्यारह सौ सतहत्तर ईस्वी से ग्यारह सौ बानबे ईस्वी तक शासन किया। उसने ग्यारह सौ सतहत्तर और ग्यारह सौ बानबे ईस्वी के बीच का जो वर्ष था उसमें उसने शासन किया, राज्य किया, ठीक है, राज्य किया, राज्य में राज्य किया, मतलब कि राज्य में राज्य किया। उसने अपने शासनकाल में अपने चाचा नागार्जुन चंदेल शासक, ठीक है, परमर्दी देव को बुरी तरह परास्त किया, अपने ही चाचा को, ठीक है। तराइन का दो युद्ध ग्यारह सौ इक्यानबे और ग्यारह सौ बानबे ईस्वी, ठीक है, उसके शासनकाल की महत्वपूर्ण घटना रही, यानी कि उसके पूरे जीवन की, उसके जो शासन जितने वर्ष उसने किया है, ठीक है, उसके शासन की ये जो तराइन के जो युद्ध हुआ है दो, ठीक है, इसका बहुत ही महत्वपूर्ण घटना था, इसके जीवन का, इसके शासनकाल का था, ठीक है। कौन सा? तराइन का जो युद्ध हुआ था, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण घटना थी। प्रथम युद्ध में वह मोहम्मद गौरी से पराजित हुआ। कौन? पृथ्वीराज तृतीय प्रथम युद्ध में मोहम्मद गौरी से पराजित हुआ और निर्दयतापूर्वक उसकी हत्या कर दी गई। इस प्रकार चाहमान वंश का अंत हो गया। साथ ही भारत में दिल्ली तथा अजमेर पर मुस्लिम राजसत्ता स्थापित हो गई। तो इस प्रकार लिखेंगे पृथ्वीराज तृतीय के बारे में। अगला है विद्याधर चंदेल, ठीक है, इसको पढ़ लेंगे, इतना महत्वपूर्ण नहीं लेकिन पढ़ लेंगे तो बेटर ही रहेगा आप सभी के लिए, क्वेश्चन भी है उत्तर भी है, ठीक है। अगला है कि धंग की हमीर से तुलना कीजिए, ये भी इतना महत्वपूर्ण नहीं लेकिन आप लोग के समस्त प्रश्न है, उत्तर भी है, तो पढ़ने में क्या जा पढ़ लेंगे आप सभी, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है कि भाई सेन शासक बल्लाल सेन की सांस्कृतिक उपलब्धियां, ये महत्वपूर्ण है, ये देखने को मिला है क्वेश्चन कई बार। तो इसका क्वेश्चन का उत्तर लिखेंगे कि बल्लाल सेन की राजनीतिक उपलब्धियों की अपेक्षा सांस्कृतिक क्षेत्र में अधिक रुचि दिखाई, कि क्या दिखाई है, अधिक रुचि दिखाई है। बल्लाल सेन की जो राजनीतिक उपलब्धि की अपेक्षा इसने सांस्कृतिक क्षेत्र में, कल्चर वाले क्षेत्र में अधिक रुचि दिखाई, अधिक इंटरेस्ट दिखाया। कहा जाता है कि उसी ने कान्यकुब्ज से उन अनेक ब्राह्मण परिवारों को बुलाकर बंगाल में बसाया जो आगे चलकर यहाँ की कुलीन प्रथा के जनक हुए। वह स्वयं विद्वान था। कौन? सेन शासक, ठीक है, बल्लाल सेन। वो स्वयं विद्वान था जिसने दान सागर नामक ग्रंथ की रचना भी की है। वह बृहस्पति की बुद्धि का प्रिया प्रेमी कहा गया है। वह विद्वान और समाज सुधारक दोनों था, विद्वान तो था और साथ साथ में समाज सुधारक भी था। तो इस प्रकार लिखेंगे इसका परिचय, ठीक है। ठीक है, गहड़वाल, ये भी क्वेश्चन परीक्षा में देखने को मिला है कई बार, तो गहड़, ठीक है, गहड़वाल के बारे में जानते हैं। इसका उत्तर लिखेंगे कि कहा जाता है कि ययाति वंश में सबसे छोटे पुत्र के वंशजों में देवदास पैदा हुआ, जिसने काशी के आसपास शासन किया। वह शनि से पीड़ित था, परंतु उसने दुष्ट ग्रह की दुष्टतियों, ठीक है, और पीड़ाओं को टाला, इसलिए वह ग्रहवार ग्रहों का निवारण करने वाला कहलाया। इसका बिगड़ा हुआ रूप ही गहरवार प्रसिद्ध हो गया। कालांतर में धर्म रक्षक होकर इतिहास में प्रसिद्ध हो गया। ठीक है, तो सिंपल सा परिचय क्वेश्चन दिया था, अति लघु उत्तर में देखने को मिलता है, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन हाई लेवल का प्रस्तुत है भैया कि जयचंद के बारे में, ठीक है, तो जयचंद ग्यारह सौ सत्तर ईस्वी में गद्दी पर बैठा, वह विजयी, परम वैष्णव, ठीक है, वैष्णव और दानी था। क्या था? दानी किस्म का व्यक्ति था, ठीक है। जयचंद हाई लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। उसने गुजरात के सोलंकियों और तुर्कों को कई बार हराया, जो सोलंकी थे और तुर्क थे, कहाँ के? गुजरात के, उनको कई बार पराजित किया युद्ध में। और उसका राज्य बनारस, ठीक है, उसका राज्य बनारस और गया तक था, बनारस था और गया तक था, अभी तक गया भी एक स्थान है, ठीक है, वहाँ तक था। उसने आठ सामंत राजाओं को बंदी बना लिया, मतलब कि हराकर उनको अपने वश में कर लिया, बंदी बना दे दिया। उसने अपनी पुत्री संयोगिता का स्वयंवर किया। स्वयंवर में पृथ्वीराज द्वारा संयोगिता के अपहरण से दोनों वंशों में शत्रुता बढ़ गई, यानी कि एक तरीके से बोल सकते हैं कि लड़ाई बढ़ गई, ठीक है, दुश्मनी बढ़ गई। और ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में कन्नौज लड़ाई में मोहम्मद गौरी द्वारा वह मारा गया, ठीक है, मोहम्मद गौरी के द्वारा जयचंद मारा गया। इस बार लिखेंगे इस तरह उत्तर, ठीक है, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला है भैया बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है, तराइन के प्रथम युद्ध। ये तो आप सभी जानते हैं कि ये जनरल नॉलेज में भी पूछा जाता है क्वेश्चन, ठीक है।
कंपटीशन वाले एग्जाम में भी पूछा जाता है। तराइन के प्रथम युद्ध, द्वितीय युद्ध बहुत ही हाई लेवल के, बहुत ही प्रसिद्ध हुए हैं, बहुत ही घटना ये पॉपुलर हुई है, महत्वपूर्ण है। तो प्रथम युद्ध के बारे में लिखेंगे इस प्रकार की यह युद्ध ग्यारह सौ इक्यानबे ईस्वी में पृथ्वीराज और मोहम्मद गौरी के मध्य लड़ा गया था या फिर हुआ था। तराइन, थानेश्वर तथा करनाल के बीच में के रण क्षेत्र में दोनों की सेनाओं के मध्य युद्ध हुआ। मोहम्मद गौरी घायल हो गया। भाई जब दो लोगों का युद्ध हुआ, पृथ्वीराज और मोहम्मद गौरी का, तो उसमें मोहम्मद गौरी घायल हो गया। यदि एक खलजी सैनिक उसे लेकर रणभूमि से ना गया होता तो रक्त बहने से गौरी की मृत्यु हो जाती। यानी कि जब लड़ाई हुई तो उसमें भाई मोहम्मद गौरी घायल हो गया, तो घायल हो गया तो उसमें एक ऐसा सैनिक था जिसने देख लिया कि भाई हमारा जो राजा है, जो हमारा फाफक है, वो जख्मी हो गया है और उसके शरीर से खून निकलने लगा, ब्लड निकलने लगा। तो उसने क्या किया, उसने अपने शासक को, अपने राजा को उस युद्ध के मैदान से, रणभूमि से उसको उठाकर लेकर भाग गया। ठीक है, ठीक है, अगर वो ना भागता तो इतना ज़्यादा ब्लड बह रहा था कि वहीं पर जो गौरी था, यानी कि मोहम्मद गौरी, उसकी मृत्यु ही हो जाती। ठीक है, तो मोहम्मद गौरी बड़ी कठिनाइयों से अपनी मातृभूमि को पहुंच सका। इस पराजय में मोहम्मद गौरी की प्रतिष्ठा को गहरा धक्का लगा। भाई युद्ध हुआ तो भाई एक सेना तो पराजित होगी, तो वहीं पर मोहम्मद गौरी की सेना पराजित हुई तो बहुत ही इसको इम्पैक्ट पड़ा, बहुत ही गहरा धक्का लगा। ठीक है, इस प्रकार लिखेंगे सिंपल सा परिचय प्रथम तराइन युद्ध के बारे में। अब है तराइन के द्वितीय युद्ध। तो तराइन के द्वितीय युद्ध निर्णायक सिद्ध हुआ। चौहानों की शक्ति नष्ट हो गई। अजमेर, झांसी, सरस्वती, शिवालिक पहाड़ियों तथा अन्य दुर्ग मोहम्मद गौरी के अधिकार में आ गए। यह युद्ध इतिहास की एक युगांतकारी तथा परिवर्तनकारी घटना है। यह युद्ध निर्णायक सिद्ध हुआ और इसमें मोहम्मद गौरी की विजय हुई, निश्चित हो गई। अब मुसलमानों का कार्य बहुत आसान हो गया। यानी कि जो द्वितीय युद्ध हुआ तराइन का, इसमें मोहम्मद गौरी की विजय हो गई और वो शासन उसका जो है वो काफ़ी राज्यों तक फैल गया। ठीक है, और मुसलमानों के बहुत सारे कार्य जो थे वो आसान हो गए, क्योंकि भाई जो मोहम्मद गौरी था वो मुस्लिम जात का था। ठीक है, तो इस प्रकार लिखेंगे दोनों युद्धों का परिचय। महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि भैया गोपाल के बारे में बताइए, तो इसके बारे में पढ़ लीजिएगा, ये अति लघु उत्तर में ज़्यादा आता है। और अगला प्रश्न प्रस्तुत है भैया कि सेन शासक विजय सेन के बारे में बताइए, ये प्रश्न आता है। ठीक है, हेमंत सेन के बाद रानी यशोदा देवी से उत्पन्न उसका पुत्र, जिसका नाम विजय सेन गद्दी, विजय सेन था, वह गद्दी पर बैठा। ठीक है, उसने सूर्यवंश की एक राजकुमारी से विवाह कर अपनी सत्ता में विस्तार का प्रयत्न किया। यानी कि उसने एक राजकुमारी थी, ठीक है, सूर्यवंश की, उससे अपना विवाह कर लिया। और विवाह करने के बाद उसका सत्ता है, उसका जो राज्य का एरिया है, ठीक है, उसमें उसने विस्तार कर लिया। उसने लगभग बासठ वर्षों तक शासन किया, सिक्सटी टू ईयर्स उसने इतना शासन किया। रामपाल की मृत्यु के बाद पालों की अवनति का लाभ उठाकर विजयसेन ने धीरे धीरे अपनी सत्ता बंगाल के बहुत बड़े भागों पर स्थापित कर ली। धीरे धीरे करके वो बंगाल के जो एरिया था उनमें कब्जा कर लिया, स्थापित कर लिया। उसने अनेक विरुद्ध उपाधियों का धारण किया, यानी कि बहुत सारी उसको उपलब्धियां, बहुत सारी जीत मिली है, ठीक है, किसको? सेन शासक विजय सेन को, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे इसका परिचय। चंदेल बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आएगा परीक्षा में। चंदेलों की उत्पत्ति के बारे में विद्वानों में बहुत सारे मतभेद हैं, बहुत सारे विद्वान अलग-अलग मानते हैं। और अभिलेखों यानी कि पत्थरों पे और जो बहुत सारे अभिलेख होते हैं उनमें जो लिखा है उसके माध्यम से पता चलता है, उनके साक्ष्यों से विदित होता है कि विश्व सृष्टा आदि पुरुष से मरीच और अत्रि अत्रि मुनि से चंद्रत्रेय का जन्म हुआ। उन्होंने ऐसे राजाओं को जन्म दिया जो पृथ्वी का संहार और रक्षण करने में समर्थ थे। उन्हीं के वंश में चंदेलों के पहले नन्नुक की उत्पत्ति हुई। इन्हें चंद्र और चंद्रात्रेयों का वंशज भी बताया गया है। तो इस प्रकार हुई थी चंदेल वंश की उत्पत्ति। याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। नन्नुक के बारे में पढ़ लीजिएगा, कोई इतना महत्वपूर्ण है लेकिन आप लोग पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन पर फोकस करेंगे जो मेरे अकॉर्डिंग महत्वपूर्ण है। चंदेल यशोवर्मन के बारे में पढ़ेंगे। यशोवर्मन, ठीक है, यशोवर्मन नौ सौ तीस ईस्वी में चंदेल वंश का राजा बना। गौड़, मिथिला, कौशल, मालवा, चेदी, गुर्जर और कश्मीर प्रदेशों में उसने अपनी शक्ति बढ़ाई। कहा गया है कि वह गौड़ों के लिए कृपाण था, खंसों की सेना का सम्मान किया, कौशलों के कोषागार को ढो ले गया, कश्मीर के योद्धाओं को विनष्ट करते हुए मैथिला मैथिलों को भी दुर्बल कर दिया। मालवों के लिए प्रलयंकर संकट था, गुर्जरों के लिए प्रबल ज्वाला था। ठीक है, तो इस प्रकार चंदेल यशोवर्मन के बारे में लिखेंगे। ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न आ जाता है परीक्षा में। ठीक है, भोज की सांस्कृतिक उपलब्धियां ये पढ़ लीजिएगा, ये भी क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे मोहम्मद गजनवी के बारे में। तो मोहम्मद गजनवी एक आक्रमणकारी था, यानी कि बहुत ज़्यादा युद्धों में वो आक्रमण करता था, ठीक है, और अपना राज्य विस्तार करता था। उसने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया। कितनी बार? भारत देश पर उसने सत्रह बार आक्रमण किया। उसके आक्रमण का मुख्य उद्देश्य भारत की जो धन थी, संपत्ति थी, उसको लूटना था। आप सुने ही होंगे कि भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था। तो इसी तरह जो विदेश के लोग थे, जो अंग्रेज लोग थे, जो ठीक है, ठीक है, अलग देश के लोग थे, वो भारत की जो धन थी, संपत्ति थी, वो लूट कर बहुत ले गए हैं। ठीक है, वह धन का बहुत ही लालची था। उसके आक्रमण में एक हज़ार पच्चीस ईस्वी का सोमनाथ पर आक्रमण बहुत ही महत्वपूर्ण था, बहुत ही पॉपुलर हुआ, जो कि 1025 में उसने सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया, ठीक है। इस आक्रमण में हिंदुओं की पराजय हुई तथा मंदिर में अपार संपत्ति हाथ लगी। कहा जाता है कि 200 ऊंट सोने चांदी के वजन से कहराते हुए गजनबी पहुंचे, यानी कि उसने इतना सोना चुराया कि जो ऊंट थे, ठीक है, वो इतना वजन हो गए थे तो लगता था कि जैसे कि मतलब इतना ज़्यादा वो वजन हो गए थे कि चलने में उनको समस्याएं हो रही थी। तो बहुत उसने मंदिर से जो सोना चांदी था वो लूट कर ले गया था, ठीक है। गोविंद चंद्र गढ़वाल, इसको पढ़ लेंगे, कभी आता कभी नहीं आता, आप इग्नोर भी कर सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं। ठीक है, ललितादित्य मुक्तापीड, ये भी क्वेश्चन कभी कदार आता है, हमेशा नहीं आता है। अगला बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, चाह मानव से जुड़ा क्वेश्चन आएगा, जरूरी नहीं यही आएगा, लेकिन चाह मान वंश से जुड़ा है, फिर चाह मानव का मूल स्थान कहाँ था, इस से जुड़ा क्वेश्चन आएगा, तो तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। कन्नौज से भी जुड़ा क्वेश्चन एक आएगा, इस बात को ध्यान रखेंगे, भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, उत्तर आप लोगों के समझते पढ़ लीजिएगा। वत्सराज कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, बिल्कुल जो सही बात है वो हम आपको बता रहे हैं। राजपूतों की उत्पत्ति के अग्निकुट सिद्धांत हंड्रेड परसेंट श्योर है, परीक्षा में आएगा, इसको तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। राज तरंगणी, ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन है। आधुनिक ऐतिहासिक मापदंडों पर रचित राज तरंगणी प्राचीन कश्मीर का एक अति प्रसिद्ध ग्रंथ है, इसकी रचना कल्हण ने की थी, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। ग्यारह सौ अड़तालीस ग्यारह सौ पचास ईस्वी के मध्य, ठीक है, इसमें कुल आठ तरंग हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है, आएगा पक्का। पाल वंश का संस्थापक, ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन है कि खलीमपुर अभिलेख के अनुसार राजनीतिक अव्यवस्था से मुक्ति पाने के लिए प्रकृति ने गोपाल को राजा चुना। गोपाल की राजनीतिक एवं सैनिक उपलब्धियों के बारे में निश्चयात्मक रूप से मात्रा इतना ही कहा जा सकता है कि उसने बंगाल की, ठीक है, अस्त व्यस्तता और शासन भाव का अंत कर पाल राज्य की नींव डाली। यही पाल वंश का संस्थापक था, पाल वंश का संस्थापक, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। प्रतिहारों की उत्पत्ति, ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन, इसको भी तैयार कर लीजिएगा। विग्रह राज चतुर्थ ये कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। तो करीब करीब आज की इस वीडियो में मैंने आपको तीस से एबव क्वेश्चन थे इस वीडियो में, वो सारे बताए जो कि एग्जाम के नज़रिए से बहुत ही महत्वपूर्ण थे। यही प्रश्न आपके अति लघु दीर्घ में आएंगे और इनके बारे में आप डिटेल में भी थोड़ा पढ़ लेंगे, काफ़ी हेल्प मिलेगी। और मिलते हैं। ये पीडीएफ अगर आप जिन छात्रों को चाहिए वो कमेंट में मैसेज कर देंगे या फिर व्हाट्सअप पे, हाँ लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप पे मैसेज करेंगे कि सर इस सब्जेक्ट का हमें model paper question paper provide करा दीजिए, ये वाला, ठीक है, पीडीएफ पूरी, तो हम आपको प्रोवाइड करा देंगे। मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।